पौराडिक लोग काथाओं का एक एसर हस समयजियों जिसे लोग वेंपायर्स की नाम से जानते हैं और वेंपायर्स से जुड़ी कहानिया भी मिल जाती है अथिकतर देसों में वेंपायर्स को लेकर यही माना जाता है कि ये रात के समय अपनी कब्र से बाहर आते हैं और लोगों का खून भी जाते हैं माना जाता है कि यदि कोई इनसान हात्महत्या करता है या किसी लास को कोई बिल्ली लांग लेती है तो वो मौत के बाद वेंपायर्स बन जाते हैं जब कि कोई कहता है कि यदि इनसान को वेंपायर काट ले या कोई बच्चा दातों के साथ पैदा होता है तो वह वेंपायर बन जाता है। हाला कि अलग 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 देशों में वेंपायर की जन्म को लेकर भी अलग अलग धाड़ आए हैं उसी तरह उसे मारने का तरीका भी अलग अलग बताया बया है। जैसे कि वेंपायर को अभी मारा जा सकता है जब उसके दिल में लकडी की हंत्यार से वार किया जाए और आग से जला दिया जाए या फिर सूरज की रोसनी से मारा जा सकता है। वेंपायर की पुराने समय की बहुत से ऐसी कहानिया हैं जिन्हें कहा जाता है की वे असली थे। लेकिन अभी तक इनके होने का कोई भी पक्का प्रमान नहीं मिल पाया है। इसलिए या इस दुन्या में एक करपनिक जीव ही बन कर रह गई है।